अज़ बना रही हूँ ब्लैक प्रीवी पनीर मसाला प्रेले मैंने कड़ाई में सारे खड़े मसाले रोज कर लिये मैंने लिया 2-3 टीसपून साबुद धनिया फिर पास से 6 लॉंग, पास से 6 हरी चुटी लाइची थोड़ा जाय फल, 2-3 टीसपून फैनल सेट जिस हम सौफ भी बोलते हैं थोड़ा साबुत मिरी और 2-3 लाल मिर्च मैंने तीखी लाल मिर्च ली है, आप सिंपल वाली भी डाल सकते हो और एक स्टार अनाइस और आधी जालचीनी तोड़कर डाली है आपको इसे खुश्बू आने तक भून ना है काले मसाली के लिए मैंने ली है दो बड़े प्यास, दो बड़े टमाटर और आधा सुखा हुआ नारियल मैंने गैस के फ्लेम पर भून लिया था और कुछ लसून की कलिया और आधा अध्रकर टुकड़ा इन सबको अच्छे से भून लिया और उसकी पेस्ट बना लिया फिर बात में मैंने एक कढ़ाई में बटर और तेल मिलाकर उसमें हिंग, स्वादा नुसार और एक स्पून जीरा डालकर अच्छे से भून लिया फिर मैंने उसमें ये पीसा हुआ मसाला डालकर अच्छे से मसाली को पका लिया ताकि मसाला कच्छा ना रहे और अच्छे से तेल छुटने तक मैंने उससे पका लिया था फिर मैंने उसमें आधा चम्मच हल्दी आधा चम्मच मिर्च पाउडर और गर्म मसाला डालकर अच्छे से मिक्स कर लिया फिर स्वादानुसर आप इसमें नमक एड़ कर सकते हैं थोड़ा मेने इसमें धीमी आज़ पर पकाया ताकि मसाला जल ना जाए और उसको जलने की समेल ना आए इसलिए हम धीमी आज़ पर उसे 27 मिनिट बकाएंगे जैसे ही मसाला पक जाता है हम उसमें डालेंगे पानी आपको गाड़ी ग्रेवी चाहिए हो तो आप पानी कम डाल सकते हो अगर पतली ग्रेवी चाहिए तो आप ज़्यादा पानी मेंक्स कर सकते हो पर ध्यान रखिए उसके वज़े से नमक का प्रमान कम हो जाता है तो आप नमक जरूर जेक करें इसके बाद मेडियम आज पर 10 से 15 मिनिट तक आपको इसे पकाना है जब तक वो पक रहा है जब तक वो पक रहा है एक्चुली मैं मैं एक गरी बनाने वाली थी पर हुआ है एक जार नॉट ट्वेश तो मैंने पनीर को यूज कर लिया तवे पर मैंने बटर डाल कर थोड़ा पनीर को भून लिया ताकि वो कच्छा ना रहे और अच्छा पका हुआ रहे तो ग्रेवी के साथ खाने में बहुत अच्छा लगेगा और मैंने उसको फिर भून के थोड़ा ग्रेवी में अड़ कर लिया और ढ़कन लगाकर उसे 10 मिनिट के लिए पकने के लिए छोड़ दिया अगर आपको मेरा यह व्लॉग पसंद आए आप जरूर ट्राय करिए आपके घर में ट्राय करिए के काले मसाली की पनेर ग्रेवी केसी होती है और बहुत सुंदर लगती है जैसे आप मटन और चिकन बनाते हो वैसे आपने पने की बनानी है तो बहुत ही सुंदर लगती है यह मेरा कुछ प्रेजेंटेशन है अगर आपको पसंद आये तो जरूर बताइए का कमेंट में और मेरा यह व्लॉग पसंद आये तो लाइक करिए शेयर करिए अपने दूस्तों के साथ और कमेंट करिए और बहुत सारा करिए अगर वीडियो पसंद आये तो चैनल को सबस्क्राइब करना मत दूलना